नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री आवास में शाम चार बजे यूपीए विधायक दल की बैठक। Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र 11 नवंबर को आयोजित किया गया है। दरअसल इसे विस्तारित सत्र कहना ज़्यादा सही होगा, क्योंकि मानसून सत्र का विधिवत समापन नहीं हुआ था, बल्कि स्थगित किया गया था। विशेष सत्र में सरकार स्थानीयता तथा आरक्षण विधेयक पेश करने की तैयारी में है। ऐसे में सत्ता पक्ष और विपक्ष कल होने वाले विशेष सत्र के लिए रणनीति बनाने में जुट गया है। जहां हरमू स्थित बीजेपी प्रदेश कार्यालय में विधायक दल की बैठक बुलाई गई है, वहीं यूपीए के विधायक मुख्यमंत्री आवास में जुटेंगे। कांग्रेस विधायक दल के नेता और संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने बताया है कि शाम चार बजे से कांके स्थित मुख्यमंत्री आवास में यूपीए विधायक दल की बैठक होगी। बता दें, यूपीए विधायक दल की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। इसमें कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर भी शामिल होंगे। बैठक में सभी विधायकों को उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। चूँकि कल होने वाले विशेष सत्र में सरकार उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी, एससी, एसटी आरक्षण विधेयक पेश करने वाली है। ऑल इंडिया रेलवे महिला हॉकी चैंपियनशिप Ranchi में। Ranchi में अगले माह 20 से 26 दिसंबर तक तैंतालीसवीं ऑल इंडिया रेलवे महिला हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन होगा। इसके मुकाबले रेलवे हॉकी स्टेडियम में खेले जाएंगे। चैंपियनशिप को लेकर हटिया स्थित शेरशाह स्टेडियम में तैयारी भी शुरू कर दी गई है। बता दें, चैंपियनशिप का मुख्य आकर्षण में टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने वाली खिलाड़ी होंगी। इन सितारे खिलाड़ियों में Jharkhand की निक्की प्रधान, सलीमा टेटे, संगीता कुमारी के अलावा नवजोत कौर, दीप ग्रेस एक्का, गुरजीत कौर, वंदना कटारिया, सुशीला चान्हू, नेहा गोयल, नवनीत कौर शामिल हैं। सी टेट पास अभ्यर्थी आज धरना पर। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने छब्बीस हजार से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति किए जाने की घोषणा की है। इसके साथ ही पूरे राज्य में शिक्षक नियुक्ति को लेकर मामला गरमाने लगा है। खासकर वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने जे टेट के अलावे सी टेट जैसी परीक्षाएं पास की है। सी टेट पास अभ्यर्थियों का कहना है कि अब तक Jharkhand में सिर्फ दो बार ही जे टेट की परीक्षा आयोजित की गई है। लिहाजा सी टेट पास अभ्यर्थियों को इस नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल नहीं किए जाने की घोषणा से उनके बीच निराशा का माहौल है। उन्होंने सरकार से इस प्रक्रिया में संशोधन कराए जाने की मांग की है। अभ्यर्थियों ने बताया है कि सरकार की नई नियमावली के अनुसार इस परीक्षा में केवल वही अभ्यर्थी शामिल हो सकते हैं जिन्होंने 2013 और 16 में जे टेट क्वालिफाई किया है।
जमशेदपुर के मानगो थाना प्रभारी पच्चीस हजार रुपया घूस लेते गिरफ्तार। जमशेदपुर के मानगो थाना प्रभारी राजीव रंजन कुमार को एसीबी ने पच्चीस हजार रुपये घूस लेते गुरुवार को गिरफ्तार किया है। इस मामले में इंटक के राष्ट्रीय सचिव बलदेव सिंह ने एसीबी को शिकायत की थी। बताया, विगत दिनों उनकी बाइक की टक्कर हो गई थी। इस संबंध में दूसरे पक्ष ने थाने में शिकायत की थी। मामले में कोर्ट से जमानत ले ली थी। बावजूद थाना प्रभारी राजीव रंजन कुमार पचास हजार की मांग कर रहे थे। वहीं पच्चीस हजार रुपये देने की बात हुई। एसीबी की टीम थाना प्रभारी को सोनारी स्थित कार्यालय से ले गई है। दसवीं आईटीआई पास के लिए नौकरी का आवेदन शुरू। Uranium corporation of India limited ने fitter, electrician, welder, machinist, instrument mechanic और अन्य सहित विभिन्न ट्रेडों में अप्रेंटिस के पदों को भरने के लिए आवेदन मांगे हैं। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे यूसीआईएल की आधिकारिक वेबसाइट ucil.gov.in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके अलावा उम्मीदवार पीडीएफ के जरिए आधिकारिक नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। cm Hemant के आरोपों पर बीजेपी का पलटवार। Jharkhand में सियासी बयानबाजी जारी है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच जुबानी जंग जारी है। इसी सिलसिले की ताज़ा कड़ी में बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आरोपों पर पलटवार किया है। दरअसल सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के सिलसिले में cm Hemant पाकुड़ में थे। वहां बीजेपी पर केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए सीएम ने कहा कि जब से मैंने सत्ता बनाई है, विपक्ष रोज इसे अस्थिर करने का षड्यंत्र रचा है। मुख्यमंत्री ने कहा था कि बीजेपी मीडिया के सहयोग से Jharkhand में रोज सरकार गिराती है और रोज बनाती भी है। रोज उनका मुख्यमंत्री चुना जाता है, अजीब हाल है। बता दें, मुख्यमंत्री के आरोपों पर अब प्रदेश के पूर्व सीएम और विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने पलटवार किया है। बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर निशाना साधा। आधिकारिक ट्विटर पर बाबूलाल मरांडी ने cm Hemant पर निशाना साधते हुए कहा है कि जांच एजेंसियों को धमकाना, बीजेपी कार्यकर्ताओं को धमकी और अब मीडिया के कटघरे में खड़ा करके मुख्यमंत्री जी अपने घपले घोटाले को छिपाने की कोशिश करते हैं। Jharkhand कैश कांड में सरकार गिराने की साजिश का दावा। Jharkhand कैश कांड में एक के बाद एक नए आरोप सामने आ रहे हैं। इस बीच Jharkhand के एक कांग्रेस विधायक ने लेटर बम फोड़ा है। बेरमो विधानसभा क्षेत्र से विधायक कुमार जयमंगल सिंह ने हावड़ा में पकड़े गए विधायकों पर आरोप लगाया है। इसके साथ जयमंगल सिंह ने Jharkhand में सरकार गिराने की साजिश और इसमें असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा के शामिल होने की बात भी पत्र में लिखी है। बता दें, कुमार जयमंगल सिंह ने अपने पत्र में लिखा है कि इन तीनों विधायकों ने उन्हें मिलने के लिए कोलकाता बुलाया था। जयमंगल के मुताबिक इसके बाद तीनों उन्हें लेकर गुवाहाटी जाना चाहते थे और वहां के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा से मिलने की योजना थी।
छात्र संसद के लिए चयन प्रक्रिया जारी। Jharkhand विधानसभा दूसरी बार छात्र संसद आयोजित करने जा रहा है। इसे लेकर राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों से चयनित करीब 111 छात्र छात्राओं को बुधवार को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने वेबिनार के जरिए संबोधित किया। इन चयनित छात्र छात्राओं में 24 को अंतिम रूप से छात्र संसद के लिए चुना जाएगा। छात्र संसद को लेकर Jharkhand विधानसभा में तैयारियां जोरों पर है। बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने Jharkhand विधानसभा के विधायी शोध संदर्भ एवं प्रशिक्षण कोषांग द्वारा आयोजित छात्र संसद के लिए विभिन्न विश्वविद्यालय से चयनित छात्र छात्राओं को संबोधित किया। Ranchi पुलिस ने शातिर चोर को किया गिरफ्तार। राजधानी में दो दर्जन से अधिक घरों में चोरी की वारदात को अंजाम देने वाला शातिर चोर रवि शर्मा उर्फ गुड्डू शर्मा आखिरकार पुलिस की गिरफ्तार में आ ही गया। गिरफ्तार चोर रवि के पास से भारी मात्रा में सोना और चांदी के आभूषण के साथ साथ कीमती सामान भी बरामद किए गए हैं। रवि के पास से सोना चांदी के आभूषण बरामद किए गए। बता दें, Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने कहा है कि पुलिस की पूछताछ में रवि ने स्वीकार किया है कि वह पिछले तीन साल से चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहा है। Ranchi में युवती की हत्या से सनसनी। राजधानी Ranchi के पुदांग इलाके से एक युवती का शव बरामद किया गया है। युवती की हत्या बड़ी ही बेरहमी के साथ की गई। अपराधियों ने उसका सिर पत्थर से कुचलकर उसे मार डाला। जिस युवती का शव बरामद किया गया है उसकी पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। पुलिस को आशंका है कि हत्या किसी और जगह करके शव यहां फेंक दिया गया है। मामले की जानकारी मिलते ही हटिया डीएसपी राजा मिश्र और पुदांग थाना प्रभारी मौके पर पहुंच गए। युवती की पहचान के लिए पुलिस के प्रयास कर रही है। मौके पर डॉग स्क्वाड और फोरेंसिक टीम को भी बुलाया गया है। किसानों को सिंचाई की सुविधा देगी Jharkhand सरकार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने dumka जिले में पिछले कई दशकों से उठ रही सिंचाई परियोजना की मांग को पूरी की है और 1313 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले मसलिया रानीश्वर मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का गुरुवार को भूमि पूजन व शिलान्यास किया। मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि मसानजोर डैम बनने के दौरान ही करार हुआ था कि डैम से दो नहर बायां व दायां तट नहर का निर्माण होगा। बायां तट तो बना, लेकिन दायां तट नहर की मांग तमाम प्रयासों के बाद भी एकरारनामा के अनुरूप पूरी नहीं हुई। ऐसे में उनकी सरकार ने तमाम अड़चनों को देखते हुए किसानों को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराने की यह पहल की है। उन्होंने कहा है कि स्वर्ण रेखा प्रोजेक्ट को बनने में 40 साल का वक्त लगा और 6000 करोड़ रुपए खर्च हुए। योग गुरु रामदेव ने की cm Hemant की तारीफ। Jharkhand की राजधानी Ranchi पहुंचे योग गुरु बाबा रामदेव ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तारीफ की है। बाबा रामदेव ने कहा है कि सीएम हेमंत सोरेन अच्छा काम कर रहे हैं। हालांकि राज्य के ताज़ा सियासी हालात पर कुछ भी कहने से उन्होंने इनकार कर दिया। दरअसल Ranchi एयरपोर्ट पर जब पत्रकारों ने बाबा रामदेव से पूछा कि क्या बीजेपी राज्य सरकार को परेशान कर रही है, तो योग गुरु ने कहा कि ये राजनीतिक विषय है। गौरतलब है कि बाबा रामदेव को बीजेपी की तरफ झुकाव रखने वाले शख्स के तौर पर जाना जाता है। धन्यवाद।